So hi guys, this is Naveed Electrician. So आप में से बहुत से लोग इस फ़ैन को जानते होंगे, देखे होंगे और आप में से बहुत से लोग इसको इस्तेमाल भी कर चुके होंगे, पर जो नए लोग हैं या फिर जो नहीं जानते उनको बता दूं मैं, ये फ़ैन है बारह वोल्टेज का डीसी पे चलने वाला, जो कि आज हम हमारे BS6 के बजाज Auto Rickshaw में लगाने वाले हैं। आप चाहे तो कोई भी गाड़ी में लगा सकते हैं, बुलेरो या टाटा मैजिक होने दो, या फिर आपके पास लारी ट्रक, कोई भी बड़े से बड़ा गाड़ी, छोटे से छोटा गाड़ी, सब में लगा सकते हैं। तो सबसे पहले अभी ये BS6 की गाड़ी में लगा रहा मैं, तो उसके लिए क्या करना है हमको, यहाँ दो होल है, तो नीचे वाले होल में से क्या करेंगे हम, ये जो अपना जी ए वायर रहता मतलब एक्सीलेटर का वायर, उसको नीचे से ऊपर ले जाएंगे। और एक बात, सबसे पहले इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना, बहुत हेल्पफुल वीडियो होने वाला ही है। तो आपको तो हेल्प हो रही हो रही इस वीडियो से, तो और भी लोगों तक शेयर करो ताकि उनको भी समर में थोड़ी, गर्मियों में थोड़ी सी हेल्प हो जाए। ओके, तो फटाफट से अभी वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। तो अब क्या करेंगे हम, ये जो वायर है इसके लिए हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं स्पीकर वाला वायर, जो कि दो वायर आपस में जॉइंट रहते। अगर आप चाहे तो कोई भी वायर इस्तेमाल कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि यही लगाओ बोल के। तो फटाफट जो भी हो स्पीकर का वायर इस्तेमाल कर रहे हैं हम। यहाँ देख सकते हैं टेप लगा लिए। अब क्या करेंगे, ये इस वाले रास्ते से देख सकते हैं, यहाँ से ऊपर की तरफ ले लेंगे। ओके, मतलब ये वायर जो है करंट सप्लाई यहाँ से दे रहे हैं हम, और ये वायर अंदर से जा रहा, बाहर से नहीं जाता, इसकी वजह से आपको शो ख़राब नहीं होता। ओके, उसके बाद क्या करेंगे, फटाफट से इस वायर को काट दिए और छील लिए। और एक बात, ये वायर थोड़ी सी बड़ी है, उसके लिए क्या करेंगे हम, इसको पहले बाहर ले लो। लेने के बाद सबसे पहले इस फ़ैन को अटैच कर देंगे। और इस फ़ैन को कनेक्शन देने से पहले ये जो स्क्रू देख रहे हैं आप, ये मतलब जो नट और स्क्रू देख रहे हैं, इसको खोल लेंगे। और इसको क्यों खोलना है अभी मैं आपको बता दूं।
इस वाले होल्डर को निकाल लो।
लो, बाहर निकालने के बाद क्या करना है हमको, थोड़ा सा इसको फैला देंगे। मतलब ये जो होल्डर है इसी के ऊपर फ़ैन हमारा रुकता समझो गाड़ी में, तो इसको थोड़ा सा फैला देंगे। फैलाने के बाद क्या करना है आपको, यहाँ जो बोल्ट देख रहे हैं आप दस नंबर का, यहाँ दस नंबर का है, आठ नंबर का भी हो सकता है, तेरह नंबर का भी हो सकता है। खैर जो भी बोल्ट है हमको खोल लेना है। वो खोलने के बाद इसका जो नट है खोल लेके इसको बोल्ट को बाहर निकाल लो। ओके, वो बाहर निकालने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे दस नंबर का बोल्ट है, हम बाहर निकाल लिए। अब क्या करेंगे, जो हमारा कपलर था, मतलब जो होल्डर था फ़ैन का स्टैंड, इसमें से ये जो बीच वाला होल है इसमें क्या करेंगे हम, अभी ये जो बोल्ट खोले हम दस नंबर का इस पाइप में से, उसको देख सकते हैं ऐसा जैसा स्क्रीन पे देख रहे हैं ऐसा ऐड कर देंगे। फिर वापस से ये बोल्ट को जैसा खोले हम वापस से वैसे ही लगा देंगे और इसको अच्छे से फुल टाइट कर देंगे। ओके, अभी हमारा जो स्टैंड है ये प्रॉपरली फिट हो गया। अब हमको क्या करना है, इसको वापस से खरीब कर दो। खरीब करने के बाद ये जो फ़ैन हम जैसा खोले थे ना, बिल्कुल एज it is वैसा ही आपको फिट कर देना है। ओके, मतलब फिट करने से पहले हम स्क्रू खोले, फिर आप स्क्रू लगा दिए। अब क्या करेंगे, यहाँ देख सकते हैं दो वायर है, एक वायर ब्लैक वायर है और एक रेड कलर का वायर है। इसमें कोई प्लस और माइनस नहीं रहता, आप चाहे तो कैसा भी लगाओ, फ़ैन ये जलने वाला और ख़राब होने वाला नहीं है। तो प्लस माइनस दोनों वायर को दो जोड़ लिए, जोड़ने के बाद हम टेप मार दिए। लगाने के बाद अब टेप क्या करेंगे, थोड़ा सा ढीला रखेंगे वायर, ताकि हमको कभी मतलब फ़ैन को आगे पीछे या ऊपर नीचे करें तो हमको वायर टाइट ना हो। अगर वायर टाइट हो गया तो टूट भी सकता है। ओके, तो उसके लिए क्या करें, हम थोड़ा सा ढील दे दिए, मतलब हल्का सा ढीला रख दिए इसको। फिर उसके बाद अच्छे से इसको टेप लगा दिए। ओके, देख सकते हैं टेप भी लगा दे रहे हम।
लगाने के बाद अब क्या करेंगे, मतलब अभी हमारा फिटिंग तो कंप्लीट हो गया, अभी इसमें हमको बारह वोल्टेज की सप्लाई देना है, ओके ना। तो देख सकते हैं ये ऊपर का काम कंप्लीट हो गया। अभी यहाँ से इसके नीचे से होते हुए क्या करें हम, वायर वायर जो हमारा था कनेक्शन यहाँ तक ले लिए। देख सकते हैं ये वही वायर है जो हम अभी हम फ़ैन को ऊपर मतलब जोड़े थे कनेक्शन देने के लिए, तो उस वाले वायर को क्या करेंगे, नीचे से ले लिए। अब क्या करना है, अगर आपको BS6 की गाड़ी है तो आपको बिल्कुल अभी जैसा वीडियो में देख रहे हैं ऐसा ही करना है। अगर BS4 की गाड़ी है तो इस वाले वीडियो में मैं बताया था, तो इस वीडियो को कंप्लीट देखो, लिंक है देखो डिस्क्रिप्शन में। तो चलो अभी हम BS6 की गाड़ी के लिए बता रहा मैं।
साल में साल से तार पे फ्री हो गया जब फ़ैन।
तो ये जो ब्लू कलर का कपलर है आपको निकाल लेना है, फिर इसके ऊपर से थोड़ा सा टेप लगा हुआ है उस टेप को भी निकाल लेना है। अब क्या करेंगे, इस पाइप को थोड़ा सा ऊपर ले लो। ऊपर लेने के बाद आप देख सकते हैं, आप यहाँ पर कुछ वायर देखेंगे आपको, तो आपको इसमें कुछ डरने घबराने की ज़रूरत नहीं है, बहुत आसान है। अभी इसमें क्या करेंगे, इस ब्लू वाले कपलर में आपको एक ब्लैक कलर का वायर है नेगेटिव, देख सकते हैं सेंटर में, इसके बिल्कुल अपोजिट में देख सकते हैं सेंटर में ब्लैक कलर का वायर है और उसके ऊपर से हल्का सा येलो कलर का पट्टी लगा हुआ है, मतलब वायर ब्लैक है पर हल्का सा येलो कलर, पीले कलर की एक लकीर है इसके ऊपर। तो इस वाले वायर को थोड़ा सा छील लेंगे, मतलब काटना नहीं है, दो टुकड़े करना नहीं है, बस हल्का सा छील लेना है। छीलने के बाद ये हमारा यहाँ पे मिल गया नेगेटिव अर्थिंग। आप चाहे तो बॉडी में भी कहीं भी बॉडी में से ले सकते हैं, पर इसमें से लिए तो ज़्यादा बेटर है, ओके। तो नेगेटिव वायर मिल गया। अभी क्या है, ये आपको पॉजिटिव होना मेन वाला। तो देख सकते हैं इस ब्लैक वायर के बाद ये जो ब्लैक है उसके बाद देख सकते हैं व्हाइट कलर का वायर है, ओके। तो ये जो ब्लैक वाला वायर है ये हमारा नेगेटिव हो गया, ओके। इसके बाद यहाँ देख सकते हैं व्हाइट कलर का वायर है, ये हमारा पॉजिटिव। व्हाइट कलर का जो वायर है इसके ऊपर हल्का सा ब्लैक कलर का पट्टी लगा हुआ है, मतलब हल्का सा ब्लैक कलर का लकीर इसके ऊपर लगा हुआ है, उसको भी हम छील लेंगे थोड़ा सा, मतलब इसका रबर को हटा देंगे। हटाने के बाद अब ये जो ब्लैक, ये सॉरी जो ब्लू कलर का कपलर निकाले थे उसको वापस से जैसा खोले तो ऐसा लगा देंगे। लगाने के बाद ही इसके अंदर बारह वोल्टेज की सप्लाई मतलब पास होती है, ओके। अब क्या करेंगे, ये जो वायर था हमारा, इस वायर को सबसे पहले तो छील लेंगे, ओके, थोड़ा सा इसका रबर निकाल लेंगे और इन दोनों वायर को अलग अलग कर लेंगे। अलग अलग करने के बाद अब बारी क्या है, हमको इसमें प्लस और माइनस दोनों की सप्लाई देना है। तो उसके लिए प्लस माइनस सप्लाई देने के लिए आपको क्या करना है, पहले तो आपको चाबी को ऑन रखना है गाड़ी की। उसके बाद कोई एक वायर को देख सकते हैं यहाँ पे ऐसा नेगेटिव में लगा दो और कोई एक वायर को पॉजिटिव में लगा दो। फिर आपको ऊपर देखो फ़ैन देख सकते हैं, फ़ैन तो घूम रहा, पर आपको ये देखना है कि हवा बाहर आ रही या उल्टा अंदर जा रही है, ओके। तो देख सकते हो उल्टा घूम रहा था हमारा फ़ैन, तो अब हम क्या करें, इस वायर को पलटा के लगा दे रहे, ओके। मतलब नेगेटिव की जगह पॉजिटिव कर दिए, पॉजिटिव की जगह नेगेटिव कर दिए, ओके।
उसमें उल्टा सीधा रहता।
तो अब क्या होगा, हमारी जो हवा है पीछे से हवा लेके सामने हवा फेंकेंगे, ओके, मतलब सही से घूमेंगे, ओके।
ये टू इन वन फ़ैन है ये।
उसके बाद क्या कर रहे हैं अभी, मतलब हमको प्लस और माइनस मालूम हो गया कि कौन सा वायर प्लस है और कौन सा वायर माइनस है। तो सबसे पहले माइनस का वायर को हम अच्छे से जोड़ लिए, अब उसके बाद प्लस के वायर को भी जोड़ लिए। जोड़ने के बाद क्या करेंगे, इन दोनों को अगर आपके पास कटिंग प्लेयर है तो थोड़ा सा ऐसा भी जैसे स्क्रीन पे देख रहे हैं आप, हल्का सा टाइट कर दो ताकि फ्यूचर में कभी ये ना निकले। उसके बाद इसको अच्छे से टेप लगा देंगे ताकि कभी आपको वायरिंग शॉर्ट होने का, शॉर्ट सर्किट होने का कोई प्रॉब्लम ना हो। उसके बाद देख सकते हैं इग्निशन में था ये, इसलिए चाबी को ऑन करेंगे। ऑन करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे हमारा जो फ़ैन है वो चल रहा, मतलब घूम रहा और ये हवा बाहर की तरफ आ रही है, ओके।
उसके बाद देख सकते हैं एक और बार मैं चला चालू करके बता रहा आपको, शायद आपको इसकी आवाज़ सुनाई दे रही होगी, पर मेरी बात अगर माने तो ये जो फ़ैन है ना आपको बहुत अच्छा मतलब अच्छी हवा देता, एक दो आदमी के लिए तो परफेक्ट है। और आपको समर में अभी जो गर्मी आने वाली है आपको बहुत हेल्प होगी। कोई भी गाड़ी में लगा सकते हैं आप, ऑटो कार में भी लगा सकते हैं अगर आपके पास ओल्ड मॉडल के है, या फिर टाटा मैजिक हो गया, बुलेरो हो गया, लारी है, सब में लगा सकते हैं। तो देख सकते हैं इसके पीछे ऑन ऑफ का बटन है, आप चाहे तो ऑन ऑफ पीछे से भी कर सकते हैं, आप कोई नीचे भी एक और बटन लगा सकते हैं। तो ये था दोस्तों वीडियो, वो समर आने वाला है, इसकी वजह से मैं सोचा कि आप लोगों की थोड़ी सी हेल्प हो जाती ये वीडियो से। तो इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना, बहुत से लोगों की हेल्प होने वाली है इस वीडियो से। और एक बात, अगर आप लोग कॉमेडी वीडियोस में इंटरेस्टेड है तो अभी ये जो दो वीडियो देख रहे हैं आप अपने स्क्रीन पे, इसको कोई एक को भी क्लिक करके देख लो, आपको ज़रूर इंटरटेन होगा। तो क्या इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।